Press the bell icon on the YouTube app and never miss.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है JAI HIND Reactions पे। तो आज के लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग वीडियो में हम देखेंगे जबरदस्त पॉलिटिकल एनालिस्ट साजिद तारड़ साहब के विचार भारत और मालदीव्स के कंट्रोवर्सी पर। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा, तो इसे अंत तक देखें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट और इंपॉर्टेंट वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय भारत।
मालदीव्स के अंदर एक नए प्रेसिडेंट आए हैं जो कहा जाता है कि एक एंटी इंडिया उनका स्टांस है। आते ही उन्होंने ये कहा कि जी भारत की जो कुछ फोर्सेस हैं, कुछ सोल्जर्स थे वो चले जाएं वहां से। पहले वो टर्की चले गए, फिर वो अभी चाइना जा रहे हैं। तो शायद उनके जो कुछ वजीर हैं उनको ये लगा कि हमने भारत के खिलाफ एक स्ट्रॉन्ग पोजीशन लेनी है और वो उन्होंने ली। और सुनने में ये आ रहा है कि वो उनके उल्टी गले पड़ गई है। इंडियंस जो हैं वो भी बड़े एग्रेसिव हैं कि प्राइम मिनिस्टर मोदी के बारे आप इतनी हार्श लैंग्वेज क्यों इस्तेमाल कर रहे हैं। तारड़ साहब, ये मालदीव छोटा सा मुल्क है, कई लोग कहते हैं जी पाकिस्तान भी इंडिया के खिलाफ है, नेपाल में भी मसले हैं, बांग्लादेश में भी मसले हैं, मालदीव में भी मसले हैं। ये मालदीव में क्या इसकी गड़बड़ आप कैसे नजर आती है आपको तारड़ साहब?
चीमा साहब, मैं ओरिजिनली जब बात करता हूं, मेरा ओरिजिनली एनालिसिस जो है उसको कहा जा सकता है कि झटका एनालिसिस है। अब वो झटका एनालिसिस ये है, ये जिन मुल्कों की हम बात कर रहे हैं, मैं इस पर तफसील जिनमें आपने पाकिस्तान, नेपाल, बर्मा, मालदीव, मॉरिशस, यहां पे क्या हो रहा है? यहां पे चाइना रिश्वत के पैसे फेंक रहा है और वहां की एस्टेब्लिशमेंट जो है लूट रही है, जिस तरह पाकिस्तान लूट रहा है। जिस तरह आपने डेढ़ सौ पिज्जा बना लिया अमेरिका में, जाहिर वो उन्होंने भी तो पिज्जे बनाने हैं ना। तो इस वक्त इन सारे कंट्रीज के अंदर वारदात डाल रहा है चाइना, गुर्दे लिखवा रहा है लोगों के। ये ये टोटली वाकया थी। मैं बताना चाहूंगा हुआ वहां पे क्या है, है क्या मालदीव चीज क्या है, ये कब डच कॉलोनी था, फिर ब्रिटिशों ने ले लिया, फिर उनका कोई पता नहीं क्या हो रहा है। वो जो नए प्रेसिडेंट मोहम्मद मुइज़ साहब आए हैं, एक हफ्ते के टूर पे वो चले गए चाइना, मोदी साहब को वो दुबई में मिले साइड लाइंस पर। लेकिन मैं बताना चाहूंगा मसला ये क्या हुआ, तीन लौंडे लपाड़े हैं ट्विटर के, बीस बीस साल के बच्चे हैं, पता नहीं उनको वजारतें किस तरह, वजारत क्या है, वजारतें भी खैर कहते हैं यंग अफेयर कोई उनकी मिनिस्ट्री है, उनके वो तीन लौंडे लपाड़े हैं। और दूसरा यहां बताना चाहूंगा चीमा साहब, देखें कि ट्वीट कर क्या रहा है। ट्विटर बड़ी जालिम गेम है। आपकी एक पूरी पॉलिटिकल पार्टी है, उसका हल्का ही कोई नहीं है, सिर्फ ऑनलाइन पार्टी है। मुर्शिद पाक की जो पार्टी है ऑनलाइन पार्टी है।
जिस तरह एक कभी खारियां के अंदर पार्टी थी, उसका नाम था भुख पार्टी। ये बिल्कुल इसी तरह की उसी की पैरेलल पार्टी है। इसका कोई वजूद है ही नहीं है कहीं, सिर्फ सिवाय लौंडे लपाड़े अमीर घरों के बिगड़े हुए बच्चे, क्योंकि दूसरे तो ट्विटर कर ही नहीं सकते ना, दूसरे तो बेचारे सुबह खाते हैं शाम की फिक्र पड़ जाती है, वो ट्वीट किस तरह करेंगे। ये जो करप्ट ब्यूरोक्रेट हैं, जिनके बाप ब्लैकिए हैं, जिनके बाप जखीरा अंदोजी करते हैं, वो आईफोन ले देते हैं बच्चों को बर्थडे पे, वो करें क्या फिर। और पाकिस्तान में या इस तरह के जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं, करना तो कुछ भी नहीं है, पढ़ने का शौक को नहीं है, बाप की करप्शन के पैसे बहुत हैं, वो सारा दिन दस दस अकाउंट बना के ट्विटर के तो ये वाह याद करते हैं। अब वो तीन बच्चों ने किया क्या है, उन्होंने अपने दिलों अपने अपने मन में तो उन्होंने प्रेसिडेंट मोहम्मद मोइज़ साहब जो है उनकी गुड बुक्स में आने की कोशिश की है कि उन्होंने एक लतीफा बनाया है, मोदी साहब अपने जजीरे लक्षद्वीप में गए हैं तो उन्होंने कहा जिसका जोक बना लें, देखें, ये मजाक कर रहे हैं ना, मजाक कर रहे हैं, मुल्क का सत्यानाश कर दिया, मुल्क का सत्यानाश कर, मुल्क की फॉरेन पॉलिसी के लिए एक इशू बन गया है, अपॉलोजीज हो रही हैं। और चीमा साहब मैं यहां पे बताना चाहूंगा, रिलेशनशिप भारत के साथ उनका देखें क्या है। 1988 का उनका कू था, उसको बचाया ही जाके भारतीय नेवी ने था। 1988 में मालदीव में कू हो रहा था तो सरवाइव सेव किया था भारतीय नेवी ने जाके। और उसके बाद वहां पे एक दफा पानी की शॉर्टेज हो गई थी, इन्होंने अपने जहाज भर भर के पानी के वहां भेजे। अगली बात बता देता हूं चीमा साहब कि वो वहां पे जो आप कहते हैं जी अपनी आर्मी आप ले जाएं, आर्मी कौन सी है वहां पे? वो छह सारे हेलीकॉप्टर के पायलट हैं जो बैठे हैं इंडियन वहां पे, उनका रोल देख लें। उनका रोल इमरजेंसी में जहाज उड़ाना है उनका एमरज, क्योंकि इनके पास इंफ्रास्ट्रक्चर ही नहीं है कि कोई बंदा बीमार हो जाए तो उसको उठा के हॉस्पिटल ले जाए। उनका जो चंद लोग हैं भारतीय फौज के, उनका या ट्रेनिंग है या इमरजेंसी उनको सर्विसेज प्रोवाइड करना है। लेकिन देखें आप वो जो तीन लौंडे लपाड़े हैं, मरियम शेवना और मलीशा शरीफ है, एक भाई का नाम है हसन जी खान है, एक माजिद साहब है, पता नहीं क्या क्या है, क्या उन्होंने ये ड्रामा किया है। लेकिन देखें कि किस तरीके से ये लौंडा लपाड़ा, ये जो नई रेस है, इंटरनेशनल डिफेम का ये बायस बन जाते हैं मुल्कों के। देखें एक बहुत बड़ा लम्हा फिक्री है, बड़ी इसमें बहुत बड़ा सबक है अगर देखा जाए। और तीसरा सबक ये है कि मोहम्मद मोइज़ साहब, प्रेसिडेंट साहब, आप चाइना का प्रोजेक्ट कर रहे हैं वहां पे, आपने आप सारा कुछ ठीक है, बहुत अच्छा कर रहे हैं आप, लेकिन बच्चों के इंटरव्यू ले लेते इनको ये मिनिस्ट्रियां पकड़ाने से पहले, इनसे किसी कागज के ऊपर साइन करा लेते, इनको एक एक दिन का को, कोई एथिक्स का कोर्स करा देते कि तुमने नेशनल इस तरह शर्मिंदगी नहीं बनानी। अब वो बन गई है, तीनों को सस्पेंड किया गया है, मेरे ख्याल में पता नहीं निकाला या नहीं निकाला उन्होंने। लेकिन चीमा साहब वहां पे दर हकीकत जो उन्होंने इस तरह के रिमार्क्स दिए हैं, उसके पीछे और कई चीजें मैंने research की। टूरिज्म जो उनका है, जो गोरा जाता है वहां पे वो 2500 डॉलर स्पेंड करता है, जो भारतीय वहां जाता है 750 डॉलर स्पेंड करता है। इसलिए वो कहते हैं जी कि हमने हमें इंडियन टूरिस्ट जो है वो वो भी खैर उनको उनको है तो वो ठीक है, लेकिन वो चाहते इतना उसको वो they think it's not important for us. अब करना क्या चाहिए था मेरी नजर में, भारत को क्या करना चाहिए था? भारत को इग्नोर करना चाहिए था, क्योंकि एक तो मालदीव का इतना स्टैचर ही नहीं है कि उसको रिस्पॉन्ड प्रॉपरली किया जाता। एक दूसरा इनको कर, मेरे ख्याल में करना ये चाहिए था इनको कहें ठीक है जी हमारे जो आर्मी के लोग हमारे पायलट हैं वापस मंगा लेते हैं, आप अपने रख लें और फिर देखेंगे कि वहां पे इंटरनेशनल टूरिज्म किस तरह आता है। जब उनको पता हो, टूरिस्ट टूरिस्टों को पता हो, खासकर वेस्टर्न जो है, कि हमें वहां हार्ट अटैक हो जाए या कोई इस तरह की आफत आ जाए तो उड़ा के वहां से निकालेगा कौन। तो ये मेरा मकसद है, मेरे ख्याल में इंडिया को चाहिए। इस वक्त हो क्या रहा है कि they are totally going into the camp of Turkey and China, जो जो नई वहां पे गवर्नमेंट आई है। और ये बीमारी यहाँ पे ही नहीं है, मॉरिशस में भी इस तरह ही हो रहा है। नेपाल के अंदर भी चाइना जो है वो बड़ा खुल के पैसे फेंक रहा है और नेपाली अय्याशी कर रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं है। वहां पॉलिटिकल पार्टीज को वो बड़ा फंड कर रहे हैं। वहां पे जो गोरखे आके इंडियन आर्मी को ज्वाइन करते थे, और इस वक्त Nepalese are playing in the in the hands of India China as well. China फिर आपको पता है ना कि वो मसल फ्लेक्स करता है और उनका ये तरीका वारदात है कि कौम के गुर्दे लिखवा के उनको श्रीलंका बना देता है वो। आप श्रीलंका की मिसाल सबके आपके सामने। पाकिस्तान तो खैर इनके हालात नहीं ना, क्या कर लेंगे, सी पैक की सड़कें उठा के तो नहीं जा सकते ना चाइना वापस। वैसे अगर उनका बस चले तो ले जाएं वापस अपनी वो सड़कें उठा के, लेकिन वहां तो फिर बन चुकी हैं। मेरा एक दोस्त है वाशिंगटन डीसी में, उसने कहा था कि भाई, मैंने उसको कहा यार देखें ये पाकिस्तान जो है ये ये श्रीलंका ना बन जाए। उसने कहा नहीं ये कभी नहीं बन सकता। मैंने कहा वो कैसे? उन्होंने कहा वो पैसा जो पैसा पाकिस्तानियों ने चाइना से लिया है वो पाकिस्तान में तो है ही नहीं है, वो पैसा सारा तो पड़ा लंदन में और मकान बने फ्लैट सारे दुबई में, उनको रिपोजेस किस तरह करेंगे? देखे ना, ग्वादर रख लेंगे तो मेरे पाकिस्तानी ब्यूरोक्रेसी का क्या फर्क पड़ेगा? कहते रख लो, हमारी तरफ से पूरा बलोचिस्तान ले लो, उनके सेहत पे क्या असर है? देखे ना, रिपोजेस करेंगे ना, वो आके कहेंगे जी अच्छा बिजली बंद कर देंगे तो अपने प्लांट ले जाएंगे। आपके तो सारे लंदन बैठे हैं, आपको क्या फर्क पड़ता है? मैंने ई सेवन आपके शहर इस्लामाबाद में देखा, जब बिजली जाती थी लोगों ने दो दो जनरेटर रखे हैं चौधरी साहब, जिसमें पचास पचास हजार रुपए का डीजल एक दिन में जलता है। तो आपके, क्योंकि आपने बेसमेंटों में इस्लामाबाद के अंदर डॉलर और पाउंड इतने आपने रख लिए हैं, you don't care. मैंने आपको कई दफा कहा था, आप इस्लामाबाद, कराची, लाहौर में अगर रेस्टोरेंट के ऊपर अगर रोटी पांच पांच डॉलर की हो जाए किसी तंदूर पर, यकीन करें किसी के माथे पर बल नहीं होगा। वजह यह है कि आपने पिछले तीस साल से तीस साल से इस तरीके से दुनिया को बेवकूफ बनाया है, इतना डॉलर और पाउंड इकट्ठा किया है, दुनिया, मेरा मतलब दुनिया को नहीं पता। अभी आपने पिछले दिनों जब आपके आर्मी चीफ साहब ने जो नई आपके आए हैं, आपको याद होगा जब डॉलर को कंट्रोल करने की कोशिश की, छापे मारे गए, तो ट्रक ले जा ले जाके लोड करनी पड़ी करेंसी आप। इस्लामाबाद के एक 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 एक, एक मकान पर एफ सिक्स में जब गया था, दो दिन ट्रक अनलोड करते रहे करेंसी।
दोस्तों, आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और डॉक्टर Qamar Cheema और साजिद तरार साहब के बीच में ये डिस्कशन आपको काफी पसंद आया होगा और खासकर तरार साहब के हमारे प्यारे देश भारत के बारे में विचार जानकर आपको काफी अच्छा लगा होगा और इस वीडियो में आपको बहुत सारी नई जानकारी मिली होगी। तो जैसे कि आपने देखा, सबसे पहले इन्होंने बात की भारत और मालदीव्स के जो बीच में कंट्रोवर्सी हो रही है उस पर। तो आपने देखा कि कैसे मालदीव्स एक ही दिन पर अपने घुटनों पर आ गया और सबसे अच्छी बात यह रही कि इस मामले पे पूरा भारत जो है वो यूनाइटेड नजर आया। हमने देखा चाहे क्रिकेटर्स हों चाहे बॉलीवुड एक्टर्स हों, सब एक साथ मिलके भारत और भारतीय प्रधानमंत्री के सपोर्ट में आए। तो आशा करता हूं वीडियो आपको काफी अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। हमें आपके कमेंट्स का इंतजार रहेगा। और एक बार फिर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट, इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय भारत।